दोस्तों, कुछ समय पहले हमने एक पर्टिकुलर न्यूज़ के बारे में चर्चा करी थी कि जो ऑनलाइन गेमिंग है उसके ऊपर अब 28% जीएसटी लगेगा। पूरा डिटेल में हमने देखा था कहाँ पर लगेगा, कैसे लगेगा, और हमने ये भी डिस्कस किया था कि इसकी वजह से आपकी जो ऑनलाइन गेमिंग कंपनीज हैं उनको एक मैसिव लॉस फेस करने को मिलेगा और उसका इम्पैक्ट अब दिखने भी लग गया है। जैसे आपने ना मोबाइल प्रीमियर लीग के बारे में सुना होगा, ठीक है ना, तो एमपीएल जो है उसने ऑलरेडी अपने 350 एम्प्लॉयज़ को वो ले ऑफ कर रहा है और ऐसा अनुमान है कि शायद वो अपनी आधी जो वर्कफोर्स है ना उसको ले ऑफ कर देगा। अब देखो, जब भी ले ऑफ होता है ये काफ़ी बुरी सिचुएशन होती है, राइट। और एक्चुअल में ना ले ऑफ के साथ बहुत सारे एथिकल इश्यूज जुड़े हुए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, क्या एम्पैथी का ध्यान रखा गया या नहीं रखा गया? काफ़ी बार तो देखा जाता है ना, जब भी ले ऑफ्स वगैरह होते हैं तो एम्प्लॉयज़ को ना बस एक जूम कॉल के माध्यम से बता दिया जाता, जाता है कि आपको कंपनी से निकाला जा रहा है। यहाँ पर जो ह्यूमन डिग्निटी है उसका कई बार बिल्कुल ध्यान नहीं रखा जाता। मैं एमपीएल की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, इन जनरल बात कर रहा हूँ कि कई बार ऐसा होता है, राइट। उसके साथ में ही क्या आपने ट्रांसपेरेंसी को प्रॉपरली फॉलो किया या नहीं किया? क्या लोगों के पास साथ अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करी या नहीं करी कि हाँ ऐसी सिचुएशन है हमारी कंपनी की, तो ऐसे टाइम्स के अंदर हमें ये चीज़ करनी पड़ रही है, कि ऐसा तो नहीं कि सिचुएशन कंपनी की ऑलरेडी बहुत ख़राब थी और आपने एम्प्लॉय से अपनी ये वो चीज़ छुपा के रखी। एट द सेम टाइम क्या ये जो प्रोसेस था ये फेयर था या नहीं था ले ऑफ करने का? क्योंकि देखो कई बार होता क्या है कि जैसे मान लो एक कोई पर्सन है, हो सकता है ये सीईओ हो, ये खुद कमा रहा हो करोड़ों रुपए, खुद करोड़ों रुपए की सैलरी ले रहा हो, वेयर एज एक जो आम एम्प्लॉय है शायद वो 20-25 हज़ार की सैलरी ले रहा हो। अब निकाला जाएगा कंपनी से किसको? ये एम्प्लॉय को, जबकि तो कंपनी के लिए कॉस्ट ही बहुत कम है। वेयर एज जो सीईओ जो शायद करोड़ों रुपए की सैलरी ले रहा हो उसको रेस पे रेस मिलती जाए, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे एथिकल इश्यूज जुड़े होते हैं जब हम बात करते हैं ले ऑफ्स की। साथ में ही क्या जब उनको ले ऑफ कर दिया जा रहा है तब उनको प्रॉपर नोटिस पीरियड दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा है? ऐसा तो नहीं कि बोल रहा जा रहा है कि आप आज से निकल जाओ। कई जगह पे ऐसा भी देखा जा रहा है कि लोगों को बोला जा रहा है, उनके ऊपर प्रेशर किया जाता है कि आप रिजाइन कर दो, ठीक है, अदरवाइज हम आपको कंपनी से निकाल देंगे। कंपनीज कई बार उनको जो नई अपॉर्चुनिटीज होती हैं उनको ढूंढने में भी हेल्प नहीं करती, ठीक है ना। अगर आप एक पर्सन को ले ऑफ कर रहे हो तो आपको उसको हेल्प करनी चाहिए ताकि किसी और कंपनी के अंदर किसी और जगह वो अपने लिए एक नई पोजीशन ढूंढ पाए। उसकी जो फैमिली है उसके ऊपर आप देख सकते हो बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आ सकता है, क्योंकि कई बार हो सकता है कि जो पर्सन हो शायद ये सोल ब्रेड विनर हो अपनी फैमिली के लिए, और अगर अगर आप उसको अपनी कंपनी से निकाल दोगे तो डेफिनेटली उसकी फैमिली के ऊपर भी इशू आएगा। तो यहाँ पर ना एक लीडरशिप का भी बहुत मेजर टेस्ट होता है कि क्या आपकी लीडरशिप एथिकल है या नहीं है। तो ये सारे कुछ यहाँ से हमें एथिकल इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो I hope आप इस एथिकल इश्यूज को समझ पाए होंगे। कुछ और भी आपको लगता है तो डेफिनेटली मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताइएगा, क्योंकि पिछले कुछ समय में, समय में ना बहुत सारे ऐसे स्टार्टअप्स रहे हैं जिन्होंने शायद बहुत जल्दबाजी में लोगों को निकाल दिया, ठीक है ना, प्रॉपर चीज़ों का ध्यान नहीं रखा, एथिकल कंसर्न्स का बिल्कुल भी वहाँ पे उन्होंने फॉलो नहीं किए। तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। And at the same time आप यहाँ पर आज के Hindu Newspaper को देख सकते हो। तो आप जानते होंगे कि जो हमारा नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो तीन दिन चल रहा है, आठ कल थी, आज नाइन्थ है और कल टेंथ, तो तीन दिन ये चलेगा। तो बहुत सारे इस तरह के डिस्कशंस आपको देखने को मिलेंगे। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर चर्चा करेंगे। डेट है आज की 9 August 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। देखो, एक हमें टॉपिक पढ़ना है विद रिगार्ड्स टू दीपोर बील। पहले तो इसकी लोकेशन समझ लो। देखो, ये असम का मैप है आपके सामने, ठीक है ना। यहाँ पर आपको दीपोर बील जगह देखने को मिल जाएगी। अब ये ना जो दीपोर बील है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखो ये तो एक रामसर साइट है, ठीक है। एट द सेम टाइम ये एक ब्रह्मपुत्रा वैली के अंदर बहुत ही क्रिटिकल ये वेटलैंड हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पर बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स और रेजिडेंट बर्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो लोकेशन बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। ठीक है सर, लोकेशन तो हमने समझ ली। अभी बात क्या हो रही है? बात ये हो रही है कि बहुत सारे इनिशिएटिव्स को लॉन्च किया गया है वहाँ की लोकल पॉपुलेशन के द्वारा, ताकि जो दीपोर बील है ना, जो वहाँ पर इश्यूज फेस हो रहे हैं उन इश्यूज के साथ हम टैकल कर पाएँ। सर पहली बात तो बताइए कि इश्यूज कैसे फेस हो रहे हैं। देखो, क्या आपने वाटर हाइसिंथ का नाम सुना है? ठीक है, ये ऐसा दिखता है कुछ। ठीक है सर, हमें पता है, बट थोड़ा बता दीजिए। देखो होता क्या है ना, वाटर हाइसिंथ देखने में बहुत ब्यूटीफुल लगता है, पर अपने आप में ना ये क्या है, फ्रेश वाटर वीड है एक तरह की, इसको आप इन्वेजिव स्पीशीज भी बोल सकते हो, ठीक है ना। तो होता क्या है, जहां पर आपको ये देखने को मिल गया वाटर हाइसिंथ, तो वहां पर उस इकोसिस्टम के लिए बहुत मेजर इश्यूज क्रिएट कर सकता है। सर वो कैसे? देखो अगर मान लो ऐसी पूरी इनकी वाटर हाइसिंथ पूरा ऐसे लेयर बन जाएगी ना, तो उसकी वजह से क्या होता है, मान लो कोई एरिया है जैसे पॉन्ड है मान लो, तो उस पॉन्ड का ऊपर का पूरा सरफेस एरिया अगर मान लो इन्होंने कवर कर लिया, तो इससे क्या होता है, वहां पर ऑक्सीजन खत्म हो जाती है। अब ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी तो वहां की जो फिशेज वगैरह हैं वो बिल्कुल मर जाएंगी, ठीक है ना। तो लोगों को ये चीज़ पता है कि भैया इसको ना उगाने की वजह से या एक तो बहुत तेज़ी से ये फैल जाता है, and at the same time इसको अगर ये होगा तो वहाँ पर फिशेज नहीं होंगी, प्रॉपर जो इकोसिस्टम है वो पूरा खत्म हो जाएगा। पर सर फिर भी लोग इसको क्यों ग्रो करते हैं या फिर मतलब इसको क्यों प्लांट किया जाता है? देखो देखने में अच्छा है, ठीक है, ये ऑर्नामेंटल प्लांट है। ऑर्नामेंटल वो चीज़ें होती हैं जो देखने में अच्छी लगती हैं, ब्यूटीफुल है ये काफ़ी, बट अदरवाइज ओवरऑल इकोसिस्टम के लिए बड़ा ही ये खराब होता है।
ठीक है, अब होता क्या है ना, देखो जो दीप और बील है हमारे लिए इंपॉर्टेंट बहुत है, मैंने आपको बताया अभी यहाँ पर एलिफेंट मूवमेंट के लिए भी ये एरिया पूरा बहुत इंपॉर्टेंट है। And at the same time अगर आप नोटिस करोगे कि इंपॉर्टेंस तो है, पर कुछ हमारे ऐसी एक्टिविटीज़ रही हैं, जैसे फॉर एग्जांपल रेलवे ट्रैक वहाँ से जा रहा है दीप और बील से, ठीक है ना, वेस्ट यार्ड हमें देखने को मिल जाएगा और एंथ्रोपोजेनिक थ्रेट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर लोकल लोगों ने ना आगे आके ये सभी चीज़ों के जो नेगेटिव इंपैक्ट है उसको कम करने की कोशिश करी है। साथ में जो वाटर हाइसिंथ की मैं बात कर रहा था, इस पर्टिकुलर फ्लावर की बात कर रहा था, यहाँ पर भी इसको हम कैसे यूटिलाइज करें, इस वीड को कैसे यूटिलाइज करें, यहाँ पर इसकी बात है। तो एक ना इनिशिएटिव है सिमांग नाम से। सिमांग क्या है, छह वुमेन के द्वारा कलेक्टिव इनिशिएटिव है, जहां पर जो वाटर हाइसिंथ है उसको योगा मैट्स के अंदर, ब्यूटीफुल आर्टिफैक्ट्स के अंदर इनको यूज किया जा रहा है। तो जो वाटर हाइसिंथ बहुत तेजी से मल्टीप्लाई कर जाते हैं ना, तो पूरे इकोसिस्टम के लिए प्रॉब्लम थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने इससे योगा मैट बना दिए, इन्होंने इससे आर्टिफैक्ट्स बना दिए, क्योंकि देखने में बहुत अच्छे हैं, तो उनको कहीं और अल्टरनेट तरह से इनको यूज किया गया। तो यहाँ पर देखो, एक तो इससे फायदा क्या हुआ कि जो वाटर हाइसिंथ के नेगेटिव इम्पैक्ट थे उनको हमने खत्म कर दिया, महिलाएं आई, उन्होंने ये सारी चीज़ें बनाई, एंड साथ ही साथ अठतीस वुमेन को यहाँ पे रोजगार भी मिला, तो ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। इसी तरह से कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम के ऊपर भी जो यहाँ पे रॉ मटेरियल्स इनको यूज़ किया गया था, हैंडलूम के अंदर उनको यूज़ किया गया था। सिमिलरली एक और यहाँ पे लोकल कम्युनिटी के द्वारा जो इनिशिएटिव है दैट इज कुंभी कागज। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या होता है ना, जो वाटर हाइसिंथ होता है, जो भी मैंने अब बताया आपको, उसको कन्वर्ट किया जाता है हैंडमेड पेपर के अंदर, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंट जो पेपर होता है वो बायोडिग्रेडेबल होता है, केमिकल फ्री होता है, तो इस तरह से भी इसका यूटिलाइजेशन किया जा रहा है, ठीक है ना। इसी वजह से जो वाटर लिली है, ठीक है ना, जो मखाना वहाँ पे बोलते हैं, जो प्रिकली मखाना, तो उसकी पर्टिकुलर जो ग्रोथ है वो भी काफ़ी बढ़ गई है, ठीक है ना। तो इस तरह से मेरे कहने का पॉइंट है कि लोकल कम्युनिटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कल को आपको मेंस के एग्जाम में भी ना कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए लोकल कम्युनिटी का कितना रोल होता है, तो वहां पर आप इन एग्जाम्पल्स को, कुंभी कागज को, आपका सीमांग को, इनको यहाँ पर डेफिनेटली हाईलाइट कीजिएगा कि दीपो और बील को प्रोटेक्ट करने के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। I am sure आपको बहुत अच्छे मार्क्स इसके रिगार्डिंग मिलेंगे। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is first climate adjusted sovereign credit rating. देखो सबसे पहले तो मैं आपको सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग के बारे में बताता हूँ। अगर आपको ना क्रेडिट रेटिंग नहीं पता, कल ही मैंने ना इकोनॉमी दिस वीक का जो बनाया है उसके अंदर मैंने यही चीज़ कवर करी है कि आखिर क्रेडिट रेटिंग आखिर होती क्या है। जिन्होंने नहीं देखा मेरी उनसे रिक्वेस्ट रहेगी प्लीज़ एक बार इस वीडियो को देखना, आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी। इवन यूपीएससी 2022 में ना इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ रखा है, मैंने वो भी यहाँ पे इस, इस पर्टिकुलर लेक्चर में करवाया इकोनॉमी वीकली के अंदर, तो जाके उसको जरूर देखिए। अब देखो थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ कि ये क्या मुद्दा है। देखो क्रेडिट रेटिंग आप समझते होंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई कंट्री है लेट से, अब कंट्री कैसी कंट्री है, क्या अच्छी कंट्री है, अगर इस कंट्री को हमने लोन दिया या कुछ पैसे दिए, मान लो बेसिकली इसने मान लो अपने लिए बॉन्ड्स जारी किए, तो क्या ये उन पैसों को वापस कर देगा या नहीं कर देगा। बेसिकली ना उसकी क्रेडिट वर्दीनेस की बात हो रही है। जैसे आप ब-, वो बात, ब-, बात नहीं करते कि मान लो एक पर्सन है, अगर इसको लोन दिया तो क्या ये लोन वापस कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। अगर तो लोन अच्छा दे पाएगा वापस तो हम कहेंगे कि हाँ यार बंदा बढ़िया है, क्रेडिट वर्दीनेस है। वेयरएज अगर कोई पैसा पर्सन है जो पैसे लेके भाग जाएगा तो उसकी बोलेंगे क्रेडिट वर्दीनेस नहीं है। तो चेक करा जाता है इस चीज़ के ऊपर। सिमिलर चीज़ होती है हमारी कंट्रीज के रिगार्डिंग, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं, सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग। जैसे आपका यूएसए हो गया, इसकी क्रेडिट रेटिंग काफ़ी अच्छी है। वेयरएज पाकिस्तान हो गया, या पाकिस्तान भी छोड़ो और भी पाकिस्तान के से जो खराब इकोनॉमीज होती हैं उनकी हालत बहुत ख़राब है, तो उनकी क्रेडिट वर्दीनेस अच्छी नहीं है। तो यहाँ पर ना अभी तक हम क्या करते थे ना, कुछ इकोनॉमिक पैरामीटर्स के माध्यम से हम कंपनीज की ना या कंट्रीज की कह लो क्रेडिट रेटिंग निकालने की कोशिश करते थे कि उनकी रेटिंग क्या है। अब ये सारे पैरामीटर क्या होते थे, इकोनॉमिक बेसिस, कि वहाँ पे उस कंट्री का डेट कितना है, कितना लोन लिया हुआ है ऑलरेडी, और कितना वो रेस करना चाह रहा है, ठीक है, उसकी सिचुएशन क्या है, क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है या नहीं है। अब हम ना इस क्रेडिट रेटिंग को निकालते टाइम हम इन्वायरमेंट का ध्यान नहीं रखते थे। इन्वायरमेंट मतलब जो क्लाइमेट चेंज है, होता क्या है आप खुद समझो, क्लाइमेट चेंज होने की वजह से क्या आपको नहीं लगता कि जो देश की इकोनॉमी है उसको इम्पैक्ट आएगा? आप खुद देखो ना, मान लो क्लाइमेट चेंज की वजह से किसी जगह सूखा ज़्यादा पड़ने लग गया, ठीक है, या फिर किसी जगह पे फ्लड्स आने लग गए, है कि नहीं, तो उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज से ये सब चीज़ें होंगी, इस चीज़ से उस देश की जो इकोनॉमी होगी वो बिल्कुल सफ़र करेगी, और अगर इकोनॉमी सफ़र करेगी तो कहीं ना कहीं उसको ज़्यादा लोन लेना पड़ेगा, है कि नहीं, उसको महंगा लोन लेना पड़ेगा, ये सब इश्यूज आते हैं। तो अभी तक हम क्या कर रहे थे ना, हम क्रेडिट रेटिंग निकालते थे कंट्रीज़ की, पर वहाँ पर ना क्लाइमेट का इतना रोल नहीं देखते थे। अभी क्या हुआ है, नई रिसर्च आई है, उन्होंने बोला है कि नहीं, हमने इसको भी देखना पड़ेगा क्योंकि क्लाइमेट चेंज आने वाले टाइम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले करने वाला है, ठीक है ना। अगर देखो जैसे फॉर एग्जांपल इस रिसर्च के अंदर ये बात बोली गई है कि अगर ये जो एमिशंस हैं, हम इतने सारे कार्बन एमिशंस करते हैं, अगर इनको कम नहीं किया गया तो लगभग 59 ऐसी कंट्रीज है जहां पर ना उनकी रेटिंग्स नीचे आएंगी। क्यों नीचे आएंगी? क्योंकि देखो क्लाइमेट चेंज से नेगेटिव इंपैक्ट आएगा, उस नेगेटिव इंपैक्ट का इकोनॉमी के ऊपर खराब, खराब इश्यूज देखने को मिलेंगे एंड अकॉर्डिंगली वो कंट्री नीचे आ सकती है, ठीक है ना। And at the same time अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पर जैसे चिली हो गया, इंडोनेशिया, चाइना और इंडिया, यहाँ पर भी दो रेटिंग का ड्रॉप देखने को मिल सकता है। अब ये मैंने समझाया है उसी के अंदर कि मान लो इंडिया की जैसे कोई रेटिंग है ना कि मान लो ट्रिपल बी है, ठीक है, ट्रिपल बी माइनस या जो भी आप कहना चाहो या किसी और कंट्री की लगा लो, उससे ना दो पॉइंट हम नीचे आ सकते हैं। तो बेसिकली अगर हमने इमिशंस को कम नहीं किया तो अकॉर्डिंगली हमारी जो सिचुएशन है वो नीचे खराब हो सकती है, हमें डाउन ग्रेडिंग हमें देखने को मिल सकती है। बाकी आप अगर आप नोटिस करोगे पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हमने देखा, ठीक है ना, अगर हमने दो डिग्री जो हमने उसमें प्रॉमिस किया हुआ है कि हम टेम्परेचर को दो डिग्री राइज से नहीं ज़्यादा होने देंगे तो उनका इंपैक्ट भी देखने को मिलेगा। तो हमें ये जो गैप है ना इसको यहाँ पे ब्रिज करना पड़ेगा। ये सब चीज़ें तो सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग का मतलब क्या होता है ये तो आप समझ गए होंगे, होंगे। यहाँ पर ना तीन दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज हमें देखने को मिलती हैं। एक होती है मूडी, एक होता है S and P, Standard and Poor जिसको बोलते हैं, और एक है फिच। ये थ्री बिग क्रेडिट रेटिंग्स हैं दुनिया की। उसी तरह से इंडिया के अंदर अगर आप नोटिस करोगे तो क्रिसिल हो गया, इकरा हो गया, फिच हो गया, ठीक है ना, फिच का इंडिया, फिच इंडिया, तो यहाँ पर हमें ये इंडिया के अंदर देखने को मिल जाती हैं, जो बेसिकली इन चीज़ों को देखती हैं, कंट्री के ऊपर क्या क्या रिस्क है, कंट्री का कितना डेट है ऑलरेडी, तो ये सारी चीज़ों के बेसिस के ऊपर उस कंट्री की रेटिंग दी जाती है। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज इकोवास। अब सर इकोवास क्या है? Economic community of West African states. अब देखो अफ्रीका तो आप समझते हो, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के बारे में, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये वाला पार्ट है वेस्ट अफ्रीका। अब वेस्ट अफ्रीका की जो पार्ट्स है ना, जो अलग अलग कंट्रीज हैं, उन्होंने मिलकर क्या किया है, उन्होंने मिलकर एक कम्युनिटी बना ली है। अब सर कम्युनिटी बनाने का रीज़न क्या है? कम्युनिटी बनाने का रीज़न यही है कि देखो आपस में मिलकर ये चीज़ों को, कुछ इश्यूज आते हैं तो उनको सॉल्व कर सकते हैं। साथ में ही आपत एक तरह से इस ग्रुप के अंदर इन्होंने इसको ट्रेड ब्लॉक बना लिया है, तो आपस में डिस्क, आपस में ट्रेडिंग करनी हो, आपस में इकोनॉमिक यूनिट तरह एक तरह से काम कर पाएंगे, चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह भेजनी हो तो आसानी से भेज पाएंगे। तो आपस में ना आत्मनिर्भरता इन्होंने बनाई है, सेल्फ सफिशिएंसी क्रिएट करने की कोशिश करी है। देखो अलग अलग इस तरह के आपको, जैसे आसियान हो गया, आपको वो देखने को मिल जाता है, आपको यूरोपियन यूनियन देखने को मिल जाता है। तो उन्होंने भी वही चीज़ कहीं ना कहीं करने की कोशिश करी है कि आपस में एक प्रॉपर ट्रेडिंग ब्लॉक बनाया जा पाए, and at the same time कल को यहाँ पर किसी कंट्री में कुछ इशूज़ आए तो उस इशूज़ को हम रिजॉल्व करने के अंदर हेल्प करें। क्योंकि अगर आप देखो, आप खुद समझो कि मान लो आपके पड़ोसी मुल्क के अंदर कुछ दिक्कत चल रही है, तो क्या आपको लगता है कि वो दिक्कत कल को आपको नहीं आएगी? आ सकती है, ठीक है ना, वहाँ के इश्यूज आपकी कंट्री में भी फ्लो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से इनकी कोशिश है कि इस पूरे एरिया के अंदर हम थोड़ा स्टेबिलिटी मेंटेन करें, इकोनॉमिक यूनियन हो, पॉलिटिकली भी हम आपस में कोऑर्डिनेट करें, ये यहाँ पे इस पर्टिकुलर कम्युनिटी का फोकस है। ध्यान रखना यहाँ पर आपको ना टोटल पंद्रह कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। ये मैप के अंदर मैंने लगा रखी है पंद्रह कंट्रीज, ठीक है, इनको आप देख सकते हो। बाकी आप देख सकते हो कि जब जब बाकी की नेबरिंग कंट्रीज जैसे अल्जीरिया, ठीक है ना, मॉरिशनिया, ठीक है ना, चैड हो गया, ये सब इसके मेंबर कंट्रीज नहीं है। यहाँ मोरक्को भी आपको देखने को मिल जाएगा, ये सब इसकी मेंबर कंट्रीज नहीं है। ये बाकी की जो पंद्रह कंट्रीज है, जैसे नाइजर हो गया, नाइजीरिया हो गया, बुर्किना फासो हो गया, ये टोटल पंद्रह कंट्रीज यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। याद करो थोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया था कि जो नाइजर है वहां पर कू हुआ, हुआ था, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये it's a part of ECOWAS, तो इसलिए ना इकोवास ने डिस्कशंस होल्ड कर रहे हैं अभी, कल कल होल्ड करेंगे ये अपनी डिस्कशंस को, वो देखेंगे कैसे इस चीज़ को किया जा सकता है। नाइजर के अंदर जो इश्यूज आ रहे हैं, जो वहाँ कू हुआ है उसके बाद सिचुएशन जो काफ़ी ख़राब है, उस सिचुएशन को कैसे हम बेहतर कर सकते हैं। तो एक यहाँ पर ना हमें ट्रीटी देखने को मिली है, that is treaty of Lagos. 1975 में ये साइन हुई थी ट्रीटी, उसके बाद ये कंट्री साथ में आई एंड अकॉर्डिंगली इन्होंने इस यूनियन यानी कि economic community of West African states इसको यहाँ पे फॉर्म किया गया। यहाँ पे पंद्रह कंट्रीज के आप नाम देख सकते हो। इस इकोवास के अंदर ना डिफरेंट डिफरेंट और भी आपको सब रीजनल ब्लॉक्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे एक मॉनिटरी जोन है यहाँ पे, वेस्ट अफ्रीकन मॉनिटरी जोन हो गया, ठीक है ना, ये इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज का एक तरह से उनका सब ग्रुप बन गया है। छह इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज यहाँ देखने को मिल जाएंगी और एक कॉमन करेंसी भी चाहती है इको।
उसके साथ ही एक West African Economic and Monetary Union भी है इसके अंदर। यहाँ पर आठ कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी जो कि फ्रेंच स्पीकिंग है मोस्टली, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी, बाकी इंपॉर्टेंस तो आप जानते हो, कोई भी देखो आपका ब्लॉक बन रहा है उसकी ज्योग्राफिक इंपॉर्टेंस भी होगी, ठीक है ना, साथ साथ उसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी है कि आप उसमें ट्रेडिंग को बेटर करें, साथ साथ उनकी स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस आप देख सकते हो कि जो वहाँ पर सिक्योरिटी इश्यूज हैं उनको हम रिजॉल्व कर पाएँ। अगर किसी जगह पे कुछ वायलेंस वगैरह होती है तो वहाँ पर पीस कीपिंग फोर्स को भेजकर भी वहाँ की सिचुएशन को बेहतर किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is conservation of dolphin. अब देखो डॉल्फिन की कंजर्वेशन के रिगार्डिंग जो एक स्टडीज आई है उसके अंदर बताया गया है जो गंगेटिक रिवर डॉल्फिन की अगर हम बात करें ना, तो जो मेन स्ट्रीम गंगा है वहां पर इसकी जो पॉपुलेशन है वो स्टेबल है, पर जो इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं यानी कि जो इनकी सहायक नदियां होती हैं वहां पर इनकी पॉपुलेशन में ना थोड़ी कमी देखने को मिली है। आई बात समझ में? तो ये कुछ रिसेंट न्यूज़ थी with regards to dolphin conservation. अगर मैं बात करता हूँ ना गंगा रिवर डॉल्फिन की, तो आप ध्यान में रखना कि ये गंगा रिवर डॉल्फिन सिर्फ और सिर्फ आपको फ्रेश वाटर के अंदर देखने को मिलेगी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर कहीं पानी गंदा होता है वहां पर आपको नहीं देखने को मिलती। बेसिकली कहने का मतलब ये हमें इंडिकेट कर देती हैं कि अगर मान लो किसी जगह पे इसकी पॉपुलेशन कम हो रही है ना, इसका मतलब ये है कि वहां पे फ्रेश वाटर अब नहीं है। और ये ब्लाइंड होती हैं, ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब ध्यान रखना कि सर अगर ये ब्लाइंड होती है तो अपने जो शिकार को ये हंट कैसे करती है? देखो ये हंट करती है by using what, by using ultrasonic sound. अब सर अल्ट्रासोनिक साउंड क्या होती है? देखो अल्ट्रासोनिक साउंड उस साउंड को बोलते हैं जो कि ह्यूमन नहीं सुन सकते। जैसे जिसकी फ्रीक्वेंसी अगर मैं बात करूं जो 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है ना, उसको अल्ट्रासोनिक साउंड बोलते हैं। ये हम नहीं सुन पाएंगे, हम ह्यूमन ईयर इसको नहीं सुन पाता है। ये जो साउंड मेक करती है ना जब ऐसी सिचुएशन में, उसको बोलते हैं सूसू, ठीक है ना, इसलिए इनका नाम भी इनफैक्ट सूसू ही पड़ा हुआ है, तो ये नाम भी आप ध्यान में रखोगे। जैसे आपने इको लोकेशन के बारे में सुना होगा ना, आपने बैट्स के बारे में सुना है ना कि बैट भी तो कहीं ना कहीं अपने जो प्रे को ढूंढने के लिए ऐसा ही करते हैं कि वो भी साउंड्स के माध्यम से या फिर ना कि उसके जो, जो उनका जिसको उन, उनको कैप्चर करना होता है वहां तक वो चीज़ जाती है, वहां से वो रिफ्लेक्ट होकर उनके पास पहुंचती है, ठीक है ना। इसी को बोलते हैं इको लोकेशन। बेसिकली एक टेक्निक है जहां पर आप साउंड वेव्स के माध्यम से या फिर इको के माध्यम से आप ऑब्जेक्ट्स को डिटरमिन करते हो कि सामने वाला ऑब्जेक्ट कहाँ पर है। तो ये भी उसी तरह से हमें जो गंगेटिक रिवर डॉल्फिन है वो भी ऐसे ही वर्क करती है। यहाँ ध्यान में रखना सिर्फ ऐसा नहीं है कि गंगा में ही देखने को मिलेगी, नहीं, आपको ब्रह्मपुत्रा हो गया और जो ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदियां हैं वहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स हैं, टोटल सेवन स्टेट्स हैं, असम, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, इन सेवन स्टेट्स के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगी। इसका आईयूसीएन स्टेटस आपको एंडेंजर्ड देखने को मिलता है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर ये शेड्यूल वन के अंदर है।
अब देखो गंगा गंगेटिक रिवर डॉल्फिन को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत सारे अलग अलग इनिशिएटिव्स हमारी गवर्नमेंट द्वारा रन किए गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इसको national aquatic animal of India ये डेजिग्नेट किया गया है। साथ में ही इसको इंडिया ने ना जो 22 क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीशीज की लिस्ट बनाई गई है वहां पर इसके अंदर है। अब ध्यान में रखना आईयूसीएन स्टेटस इसका एंडेंजर्ड ही है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, पर हमारी सरकार के द्वारा एक लिस्ट मेंटेन करी जाती है कि हाँ सबसे ज़्यादा एंडेंजर्ड स्पीशीज कौन सी है, उसके अंदर इसको एडेड है। गेटिंग द पॉइंट? तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड का मतलब आईयूसीएन के साथ लिंक मत कर लेना इसको, राइट। उसके अलावा यहाँ पर हमें बिहार के अंदर विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी देखने को मिलती है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड साथ ही साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान 2022 से सैंतालीस को डेवलप किया गया है कैसे इनको यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाए। अब देखो गंगा रिवर डॉल्फिन तो आप जानते ही हो, उसके अलावा और भी कुछ डॉल्फिन हैं, जैसे for example Indus river dolphin, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो पाकिस्तान के अंदर इसकी अच्छी खासी पॉपुलेशन देखने को मिलती है, जो इंडस रिवर हो गया। इंडिया के अंदर आप अगर आप नोटिस करोगे ना तो ब्यास और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वहां पर आपको इसकी पॉपुलेशन देखने को मिल जाएगी। बाकी अमेजॉन रिवर डॉल्फिन ये सिर्फ और सिर्फ आपको साउथ अमेरिका के अंदर देखने को मिलती है। इरावदी डॉल्फिन हो गया, ये साउथ ईस्ट एशिया के अंदर हो गया। जियांगजी की अगर हम बात करें तो वो हो गया फ्रेश वाटर पॉर्पोइज है। एंड टक्सकिस, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर आपको बाकी डॉल्फिन के बारे में भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is ASEAN S N T, ASEAN India S N T development fund. तो ये क्या है, देखो पहले तो आसियान के बारे में बता देता हूँ। आसियान यहाँ पे आपको association of South East Asian nation यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब देखो समझने की कोशिश करना, अभी तक आसियान के कितने मेंबर्स हैं, यहाँ पे टोटल 10 मेंबर देखने को मिल जाते हैं, पर एक मेंबर ना आने वाले टाइम के अंदर इसको ज्वाइन करेगा। मैंने एक्चुअली अभी चेक किया, अभी जो इलेवेंथ मेंबर है ना उसने अभी ज्वाइन किया नहीं है, अभी आज के टाइम के ऊपर 10 ही मेंबर्स हैं, जैसे Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, Philippines, Cambodia, Malaysia, Singapore, ठीक है ना, इंडोनेशिया और ब्रुनाई। ये 10 के 10 नाम आपको याद होने चाहिए। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर जो 11वां मेंबर है वो कौन सा बनने जा रहा है। देखो यहाँ पर आपको ईस्ट तिमोर देखने को मिलेगा, ठीक है ना, तिमोर लेस्ते के नाम से भी इसको जानते हैं, मेरी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी गलत हो सकती है, पर ईस्ट तिमोर इसका नाम है, ठीक है। तो ये 11वां मेंबर इसका बनेगा, अभी बना नहीं है, मैंने अभी चेक किया आसियान के ऊपर वेबसाइट पर जाके, तो टोटल 10 ही मेंबर दिखा रहा है, पर आने वाले टाइम के अंदर ये इसका मेंबर बन जाएगा। ऐसा ये कंट्रीज ने एक्सेप्ट कर लिया कि इसको मेंबर बनाएंगे, पर थोड़ा प्रोसेस अभी चल रहा है, ठीक है ना। तो अभी क्या हुआ है, <clears throat> इंडिया और आसियान के बीच में science technology and development fund, ठीक है ना, इसकी रिसेंट मीटिंग हुई है। यहाँ पर बात करी गई है कि कैसे कैसे हम आपस में टेक्नोलॉजी को शेयर करते हुए, आपस में कोऑर्डिनेशन करते हुए देश दुनिया की जो प्रॉस्पेरिटी है उसको इंप्रूव कर पाएँ। तो ध्यान रखना ये इसको पर्टिकुलर को कब एस्टेब्लिश किया गया था, 2008 के अंदर by ministry of external affairs and साथ ही साथ हमारी जो department of science and technology होती है। तो जो भी रिसर्च एक्टिविटीज होती है उनको यहाँ पे प्रमोट किया जाता है। साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन को अंदर कॉपरेशन इनकरेज किया जाता है, जैसे अलग अलग फील्ड हो गया आपका, हेल्थ हो गया, डिजीजेज हो गया, एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर, एनर्जी, तो काफ़ी ब्रॉड बेस्ड फंक्शनिंग आप यहाँ पे देख सकते हो।
साथ में ही ठीक है बायो टेक्नोलॉजी के अंदर रिसर्च को हम कैसे प्रमोट करें, वो इसका एक ऑब्जेक्टिव हो गया। एंड लास्टली जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम हो गया उसके लिए एक तरह से आपस में कैसे फैसिलिटीज़ को शेयर करना है वो भी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती हैं। तो जो भी यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, लैब्स हैं, वो यहाँ पर प्रॉपर एलिजिबल इंस्टीट्यूशंस हैं इंडिया के अंदर एंड सिमिलर आपको आसियान के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएंगे जिनको यहाँ पे फंडिंग वगैरह प्रोवाइड करी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी आज की कुछ डिस्कशन। इन्हीं के बेसिस के ऊपर मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ जिसका मुझे आप नीचे कमेंट में आंसर बताओगे कि कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो क्वेश्चन दिए थे क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। मानस नेशनल पार्क क्या आपको उत्तराखंड के अंदर देखने को मिलेगा? बिल्कुल ही गलत है सर, यहाँ पे ये असम के अंदर देखने को मिलता है। सुब्रमण्यम भारती सुदेशा गीतांजल के साथ रिलेटेड है, बिल्कुल करेक्ट है। भारत नेट प्रोजेक्ट क्या यहाँ पे इसको फंड किया जा रहा है यूएसओएफ द्वारा, ये बात करेक्ट है, universal service obligation fund. Devika river क्या महानदी रिवर की ट्रिब्यूटरी है? ये इनकरेक्ट हो गया, हमने पढ़ा था इसको, ये रावी रिवर की हमें ट्रिब्यूटरी देखने को मिल जाती है। एक क्वेश्चन दिया था, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। हम स्टार्टिंग के अंदर ना जब आपने इन्वायरमेंट को अपने पढ़ा होगा तो बार बार उसमें जिक्र होता है कि जब बारहसिंगा की हम बात करते हैं वो मेजरली किसके रिगार्डिंग बात करते हैं, that is with regards to Kanha national park. तो इसका correct answer option number A हो जाएगा। अगर आपको आज के लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पे जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो आई होप आप सभी को आज का सेशन अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.